नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Biharinonstopnews में। तो चलिए बिहार की दस प्रमुख बड़ी खबरों के बारे में जानते हैं। तो खबरों की ओर रुख करने से पहले एक नजर हेडलाइंस पर। बिहार के बैंक में निकली बम्पर बहाली, ग्रेजुएशन पास कैंडिडेट्स यहां भरे ऑनलाइन फॉर्म। एक सौ अंठावन मुखिया पर होगी कार्रवाई, नल जल योजना में गड़बड़ी करने वाले प्रतिनिधियों पर एक्शन शुरू। पटना जू में मॉर्निंग वॉक होगा अब और महंगा, पास के दरों में तीन सौ रुपये की होगी वृद्धि। पटना में दो दर्जन से ज्यादा मुखिया चुनाव नहीं लड़ पाएंगे, सात निश्चय में गड़बड़ी करने वाले अब तक चार पर केस। शराब के धंधेबाज को पकड़ना पुलिस के लिए भारी पड़ गया, आरोपी के कोरोना पॉजिटिव निकलते ही मच गया हड़कंप। शराबबंदी का सच, बिहार में अब तक डेढ़ करोड़ लीटर दारू जब्त, सरकार बोली जहां शराब पकड़ाया वहां खुलेगा थाना। बिहार में जानवरों का होगा मुफ्त इलाज, सी एम नीतीश ने जल्द से जल्द पशु अस्पताल बनाने का दिया निर्देश। अपने ही कार्यालय का हालत देख पटना के डी एम के उड़े होश, गुस्से में बयालीस कर्मचारियों का रोका वेतन। डी आई जी ने शराबी दरोगा को किया गिरफ्तार, नशे की हालत में नाच रहा था, जा सकती है नौकरी। बी जे पी विधायक ने खोली नीतीश सरकार की पोल, बोली पोस्ट ऑफिस बन गया है हॉस्पिटल, सिविल सर्जन फोन पर ही करते हैं इलाज। अब खबरें विस्तार से। बिहार के युवक और युवतियों के लिए एक खुशखबरी है जो नौकरी की तलाश कर रहे हैं। Bihar State Cooperative Bank Limited में असिस्टेंट के पद पर बहाली निकली है। बैंक में खाली पड़े दो सौ पदों को भरने के लिए बहाली निकाली गई है। Bihar State Cooperative Bank Limited की ओर से बहाली निकाली गई है। राज्य के ग्यारह जिलों में केंद्रीय सहकारी बैंक में कुल एक सौ इक्यासी पद और Bihari State Cooperative Bank Limited में उन्नीस पद रिक्त शामिल हैं। ग्रेजुएशन पास कैंडिडेट इस पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Bihar State Cooperative Bank Limited की आधिकारिक website B S C B dot co dot in पर जाकर छब्बीस मार्च दो हज़ार इक्कीस तक ऑनलाइन फॉर्म भरा जा सकता है। इन पदों पर आवेदन के लिए सामान्य और ओ बी सी वर्ग के कैंडिडेट्स को सात सौ पचास रुपये और एस सी, एस टी और दिव्यांग अभ्यर्थियों को पाँच सौ पचास रुपये आवेदन शुल्क देने होंगे। न्यूनतम इक्कीस वर्ष और अधिकतम तैंतीस वर्ष के अभ्यर्थी ही फॉर्म भर सकते हैं। कैंडिडेट्स के उम्र की गणना एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से की जाएगी, यानी कि उम्मीदवार का जन्म दो जनवरी उन्नीस सौ अट्ठासी से पहले और एक जनवरी दो हज़ार एक के बाद न हुआ हो। दिव्यांग को दस वर्ष की छूट मिलेगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के ड्रीम प्रोजेक्ट सात निश्चय योजना के तहत हर घर नल का जल योजना में गड़बड़ी करने वाले पंचायत प्रतिनिधियों और अधिकारियों के साथ साथ कर्मचारियों पर कार्रवाई शुरू हो गई है। पटना प्रमंडल में इस योजना के अंतर्गत गड़बड़ी करने वाले एक सौ अंठावन मुखिया और पंचायत प्रतिनिधियों पर कार्रवाई होगी।
इसमें सबसे अधिक संतानवे मुखिया rohtash जिले से है। नल जल योजना में गड़बड़ी की शिकायतों के बाद सरकार ने इस पूरे मामले की जांच भी कराई थी। मामले में अठहत्तर पंचायत प्रतिनिधियों पर प्राथमिकी दर्ज की गई है, जबकि पैंतीस अधिकारी और सरकारी कर्मियों पर भी विभागीय कार्रवाई शुरू कर दी गई है। चौतरफा बढ़ती महंगाई के बीच पटना जू में मॉर्निंग वॉक करना भी अब लोगों के लिए महंगा पड़ने वाला है। मॉर्निंग वॉक के पास की दर बढ़ने वाली है। जू प्रशासन की तरफ से इससे तकरीबन दो सौ से तीन सौ रुपये प्रति पास शुल्क बढ़ाने का प्रस्ताव भेजा गया है। जू प्रशासन ने पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग को प्रस्ताव भेजा है। उसके मुताबिक पटना जू में मॉर्निंग वॉक करने वालों पर महंगाई की मार पड़नी तय है। पटना जू प्रशासन की तरफ से भेजे गए प्रस्ताव के मुताबिक सीनियर सिटीजन के लिए सौ से दो सौ रुपये की तक की वृद्धि का प्रस्ताव है। वन विभाग से जुड़े सूत्रों के मुताबिक पटना जू प्रशासन की तरफ से भेजे गए प्रस्ताव को कमेटी के सामने रखा गया है और इसी माह इस पर फैसला होने की उम्मीद है। कोरोना काल में खत्म होने के बाद पटना जू में मॉर्निंग वॉक के लिए पास बनवाने का सिलसिला शुरू हो गया है। पास बनाने के लिए जू के गेट नंबर दो के पास से फॉर्म लिया जा सकता है। बिहार में पंचायत चुनाव का बिगुल बजने का इंतजार हो रहा है, लेकिन पटना जिले के लगभग दो दर्जन से ज्यादा मुखिया के लिए बुरी खबर है। जिले में दो दर्जन से अधिक के मुखिया चुनाव लड़ने से वंचित रहेंगे। अब तक चार पंचायत के मुखिया के खिलाफ सात निश्चय योजना में गड़बड़ी के मामले में प्राथमिकी दर्ज की गई है। इतना ही नहीं, सरकार सात निश्चय योजना के कार्य पूरा नहीं करने वाले मुखिया को चिन्हित कर कार्रवाई करने का निर्देश दे चुकी है। जिला प्रशासन ने दर्जन भर से अधिक पंचायतों की सूची तैयार कर ली है। इन पंचायतों में मुख्यमंत्री सात निश्चय योजना में शामिल हर घर नल का जल और पक्की नदी जल का योजना कार्य पूरा नहीं हुआ है, लेकिन राशि का आवंटन किया गया है। ऐसे में गड़बड़ी उजागर होने के बाद कार्रवाई होनी तय है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के फरमान पर बिहार पुलिस शराब के धंधेबाजों को पकड़ने में जुटी हुई है। muzaffarpur से पुलिस ने शराब के एक धंधेबाज को पकड़ा, लेकिन वह कोरोना संक्रमित पाया गया तो महकमे में हड़कंप मच गया। रामदयालु नगर गुमटी के पास से उसको गिरफ्तार करने वाले पुलिस पदाधिकारी सहित सदर थाने के थानेदार और अन्य कर्मियों को कोरोना की जांच कराने को सलाह डॉक्टरों ने दी है। बिहार में कोरोना के केस कम होने के बाद लोग लापरवाह दिख रहे हैं। पुलिस वालों ने भी मास्क पहनना छोड़ दिया है, लेकिन इस धंधेबाज के संक्रमित निकलने के बाद आनन फानन में पुलिसकर्मी मास्क पहनने लगे और हाथों को सैनिटाइज करने लगे। हाजत से लेकर सिरिस्ता तक सैनिटाइज का छिड़काव किया गया। गिरफ्तारी के बाद सोमवार को कोर्ट में पेश करने से पहले आरोपी को सदर अस्पताल में कोरोना जांच कराई गई। इससे वह पॉजिटिव पाया गया। थानेदार सत्येंद्र कुमार सिन्हा ने बताया कि आरोपित कोरोना जांच में पॉजिटिव पाया गया है, उसे S K M C H के कोरोना वार्ड में शिफ्ट कराया गया है।
बिहार में शराबबंदी का सच उजागर करने वाले एक आंकड़े को समझिए। बिहार विधानसभा में मंगलवार को सरकार ने जानकारी दी, शराबबंदी के बाद बिहार में डेढ़ करोड़ लीटर से ज़्यादा शराब की बरामदगी हो चुकी है। लेकिन फिर भी विधानसभा में सरकार ने कहा कि पटना से लेकर khagaria तक अब किसी की हिम्मत नहीं है कि शराब पीकर हंगामा कर सके। विधानसभा में सरकार ने यह ऐलान किया है कि पटना के जिस गोदाम में भी शराब की बरामदगी हुई थी, उसी गोदाम में थाना खुलेगा। बिहार विधानसभा में मद्य निषेध विभाग के बजट पर चर्चा के दौरान मंत्री सुनील कुमार ने कहा कि शराबबंदी के बाद बिहार में बड़े पैमाने पर अवैध शराब की बरामदगी हुई है। पुलिस, उत्पाद विभाग और दूसरी एजेंसियों ने अब तक संतानवे लाख लीटर से ज़्यादा विदेशी शराब और तिरपन लाख लीटर से ज़्यादा देसी शराब बरामद किया है। सरकार ने पचास हज़ार से ज़्यादा गाड़ियों को पकड़ा है, जिनमें पंद्रह हज़ार से ज़्यादा वाहनों को जब्त किया जा चुका है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग के अधिकारियों के साथ बुधवार को मीटिंग की। इस बैठक में सी एम के सामने कॉम्फेड की ओर से डेयरी डेवलपमेंट से संबंधित प्रस्तुतिकरण दिया गया। बैठक में मुख्यमंत्री ने आठ से दस पंचायतों पर जल्द से जल्द कम से कम एक पशु अस्पताल बनाने का निर्देश दिया। इन अस्पतालों में जानवरों को मुफ्त में इलाज किया जाएगा, साथ ही उनके लिए फ्री में दवाई का भी व्यवस्था की जाएगी। मुख्यमंत्री ने पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग के अधिकारियों से कहा कि राज्य के सभी जिलों, प्रखंडों, पंचायतों से लेकर सभी गांवों के डेयरी कोऑपरेटिव नेटवर्क से जोड़ें। सभी गांवों में महिलाओं के लिए अलग से डेयरी कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाएं। जीविका की महिलाओं को भी इसमें शामिल करें। भैंस और गाय के दूध की अलग अलग उपयोगिता है, जिसे देखते हुए इस संबंध में अध्ययन कराएं और उसके आधार पर इसे प्रमोट करें। गाय के दूध के उत्पादन को अलग से और प्रोत्साहित करने की जरूरत है। इस वक्त एक ताज़ा खबर पटना से सामने आ रही है। पटना के जिलाधिकारी चंद्रशेखर सिंह ने अपने ही कार्यालय का औचक निरीक्षण किया है। पटना समाहरणालय के अंदर कर्मचारियों की उपस्थिति देख पटना के डी एम चंद्रशेखर सिंह बिफरे हैं। जिलाधिकारी ने बयालीस कर्मचारियों के एक दिन का वेतन काटने का आदेश दिया है। साथ ही साथ अनुपस्थित कर्मियों को शो कॉज नोटिस भी जारी किया गया है। राजधानी पटना के अस्पतालों, अनुमंडल कार्यालयों और जेलों में औचक निरीक्षण करने के बाद जिलाधिकारी चंद्रशेखर सिंह ने बुधवार को अपने ही कार्यालय का औचक निरीक्षण किया। कार्यालय में कर्मियों की अनुपस्थिति देख डी एम काफी नाराज हुए हैं। बताया जा रहा है कि जैसे ही डी एम निरीक्षण करने पहुंचे, तकरीबन तीन दर्जन से ज्यादा कर्मी ड्यूटी से गायब मिले। कर्मियों की यह स्थिति देख डी एम काफी नाराज हुए और उन्होंने बिन बताए गायब रहने वाले कर्मियों का एक दिन का वेतन काटने का आदेश दिया।
बिहार में शराबबंदी के बावजूद लगातार ऐसी खबरें आ रही है कि शराब माफिया चोरी छिपे शराब की तस्करी कर रहे हैं। विपक्ष भी लगातार होम डिलीवरी की बात बोलकर नीतीश सरकार को निशाने पर ले रहा है, लेकिन हैरानी की बात यह है कि जिनके कंधे पर इस कानून के जमीन पर लागू करने की जिम्मेदारी है, वे खुद ही शराब पीकर डिपार्टमेंट की नाक कटा रहे हैं। ताज़ा मामला saharsa जिले का है, जहां कोसी डी आई जी प्रणव कुमार प्रवीण ने नशे में धुत एक दरोगा को खुद पकड़ा है। दारू पीकर टल्ली हुए इस दरोगा के खिलाफ डी आई जी ने एफ आई आर दर्ज कराने का आदेश दिया है। सी एम के ऑर्डर के अनुसार इस दरोगा की नौकरी भी जा सकती है। मामला saharsa जिले का है, जहां नशे की हालत में झूम रहे एक दरोगा को कोसी के डी आई जी प्रणव कुमार प्रवीण ने खुद पकड़ा है। दरअसल डी आई जी औचक निरीक्षण करने निकले थे। इस दौरान जैसे ही वह सौर बाजार थाना पहुंचे तो उन्होंने देखा कि दरोगा ओम प्रकाश राम नशे की हालत में मग्न में है। वह अपने में ही धुन में नाच रहा था। दरोगा ओम प्रकाश राम को इस हालत में पकड़ने के बाद डी आई जी प्रणव कुमार प्रवीण ने फौरन आदेश दिया कि उसे सौर बाजार पी एच सी ले जाया जाए। वहां पर एस पी गोपनीय में ब्रेथ एनालाइजर की जांच की गई तो नशे की पुष्टि हुई, जिसके बाद आरोपी दरोगा को गिरफ्तार कर लिया गया। आरोपी दरोगा के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। वहीं कुछ अन्य बिंदुओं पर स्पष्टीकरण मांगा जा रहा है। बिहार में नीतीश कुमार बी जे पी के बलबूते सरकार चला रहे हैं, लेकिन इन दिनों उनके सहयोगी ही लगातार सरकार को आईना दिखा रहे हैं। कभी लॉ एंड ऑर्डर को लेकर तो कभी राज्य में बीमार हो चुकी स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर भाजपा के विधायक सुशासन बाबू से सवाल कर रहे हैं। sitamarhi जिले के परिहार सीट से बी जे पी विधायक गायत्री देवी ने सरकारी अस्पताल को पोस्ट ऑफिस बता दिया है। उन्होंने पत्र लिखकर सरकार से स्वास्थ्य व्यवस्था को सुदृढ़ करने की मांग की है। sitamarhi जिले के परिहार सीट से बी जे पी विधायक गायत्री देवी ने बिहार सरकार के मंत्री मंगल पांडे को पत्र लिखकर कहा है कि उनके क्षेत्र में स्वास्थ्य व्यवस्था का बुरा हाल है। sitamarhi में हॉस्पिटल का हालत इतना खराब है कि इलाज के बदले मरीज की व्यवस्था पोस्ट ऑफिस की तरह हो गई है। हेल्थ मिनिस्टर मंगल पांडे के साथ साथ महिला विधायक ने स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत को भी एक पत्र लिखा है। तो आज की सुर्खियों में बस इतना ही। बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर जरूर करें। धन्यवाद।